मेला देखने जैसे ही आप रस्णा में प्रवेश करोगे सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा रस्णा का प्रसिद मंदिर नाथ बावा का मंदिर अगर आप भी नहीं आये हो तो एक बार जरूर आईएगा ये है नाथ बावा का मंदिर उसके करीब में संकर जी का मंदिर और इसी रास्ते से होते हुए हम लोग चलेंगे मेला को देखने मेला इस बार बहुत ही अच्छा लगा है और आप लोग भी जरूर आईएगा और अगर आप मेला आये हो तो यह राम लीला भी जरूर देखना इसका टाइमिंग 5-6 बज़े के करीब में है तो जरूर आईएगा और आकर के राम लीला भी देखिएगा बहुत ही खुबसूरत राम लीला लगता है यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं बहुत भी बड़ा मेला रसना का प्रसिद्ध मेला यहाँ पे काफी संख्या में लोग आते हैं तो इस मेला का भी आनंद उठाइए जहां से भी हैं आपको प्रति दिन रसना मेले का अपडेट मिलता रहेगा और वीडियो को इसी तरह देखते रहेगा आप त्यार सपोर्ट करते रहेगा देख सकते हैं पोसा देख से और हमारे बड़े भईया गुरुतुले भईया अक्तर भईया आप चलते हैं आगे हम लोग और आप लोग को दिखाना चाहते हैं कि बहुत ही बड़े-बड़े यहां पे जूले लगे हुए हैं देखे आप लोग कि ब्रेक डान्स को काफी लोग इंजॉय कर रहे हैं वो भी ब्रेक दे दे कर अगया कि यह देखती है कि दूले की शुरुवात हो गई है और यहां पे देख सकते हैं ओ भाई कि जूले का एंट्रफीस जानते हैं हम लोग या एंट्रफीस कितना है पच्छास रूपए अगर आप इस जूले पे चड़ना चाहते हो तो एंट्रफीस आपको पच्छास रूपए देने होंगे और बाकी हम लोग लोग इस जूले का प्राइस पता करते हैं आप लोग के सामने अगर आप सवार होना चाहते हैं और इंज्वाय करना चाहते हैं तो आपको पच्छास रूपए देने होंगे और अभी आगे बढ़ते यहां पे देख सकते हैं त्यारे बढ़ते वच्छों के लिए रेल कि अधाल कर दो मैं यह ठीज़ारी यह रेल गाड़ी का कितना रूपए पचास रूपए यह पाचास रूपए ताय हो चुगा है हर जगे का पचास रूपए लगना ही लगना है आपनी एई गाविया मोट का कुवाँ एदे की मोट का कुवाँ